पर सामने आई है और हिजाब का विरोध करने वालों को एरान की सरकार फासी देगी बहुत बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहा है पिछले कई माइनों से एरान में जगा जगा महिल आए हिजाब का लगतार विरोध कर रही थी इसमें करी 15,000 लोगों को जेल में भी बंद किया गया प्रदर्शन कारियों की मौत भी हुई है लेकिन विरोध नहीं थमा है जिसके बात अब सबक सिखाने के लिए इरान की सरकार जेल में बंद 15,000 अंदोलन कारियों को मौत की सजा देगी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे जहाँ पर इरान में लगतार हिजाब के खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा था महिला इस सडकों पर थी कोई अपना विरोध किसी भी तरीके से दर्ज करा जा रहा था 15,000 लोगों को फांसी एक साथ दी जाएगी वो अंदोलन कारी जो लगातार हिजाब के खिलाफ प्रदर्शन सडकों पर कर रहे थे और लगतार दिखेए अब देश सामने आ रहे हैं 15,000 लोगों को फांसी देना ये बहुत बड़ी खबर है और या कीजे कि इस तरीके से हिजाब के प्रदर्शन में समाम महिलाएं अपना स्काफ निकाल कर बाहर आई थी कई महिलाओं ने अपने बाल भी काटे थे और पूरे विश्व पटल पर इस घटना का पूरी तरीके से विरोध किया गया था